Hello everyone, welcome to my blog. और ये देखिए सामने बैठे हमारे घर के दो बिग बॉस यानी मेरी जेठानियाँ, और ये सामने ब्लैक सूट में मेरी जेठानी आई है पूना से, ये मेरी सास हैं। और मैं भी वैसे बिग बॉस हूँ, मतलब जेठानी हूँ। आपने अभी देखा होगा जो पानी लेके गई उसकी जेठानी मैं हूँ। तो हम फ़िलहाल सब लोग जा रहे हैं डाक पत्थर घूमने, क्योंकि भाभी आई हैं पुणे से। दिन में हम सब स्कूल चले जाते हैं और शाम को ही टाइम मिलता है। तो शाम का मौसम बहुत सुहाना हो रहा है और ठंडी ठंडी हवा चल रही है। और प्लीज़ माइंड मत करिएगा, मेरा गला अभी तक सही नहीं हुआ है, वो है आइसक्रीम के कारण। मैं हर रोज़ खा लेती हूँ, मानती नहीं हूँ। और ये व्लॉग जो है ये एक्चुअली बहुत पुराना है। मई के स्टार्टिंग में मेरी जेठानी आई थी पुणे से और मैं इसको एडिट नहीं कर पाई, मई का एंड हो गया। मैंने कहा कोई बात नहीं, इसको अब एडिट करके अपलोड कर देते हैं। तो ये सब हम पार्क में आ गए हैं। वैसे पार्क में देखने लायक कुछ नहीं है, पर चलो बच्चे थोड़ा खेल लेंगे। देखिए वीआईपी लोगों का स्वागत कैसे होता है। जैसे हम डाक पत्थर में आए, डाक पत्थर वालों ने इतने पटाखे फोड़े कि स्पेशल वीवीआईपी लोग आए हैं, सालों में कभी आते हैं। ओह, मज़ा आ गया। तो डाक पत्थर में एक बहुत अच्छी चीज़ है, I love डाक पत्थर। तो हम सब सोच रहे थे इसके साथ फ़ोटो सब खिंचवाएं, बट प्रॉब्लम क्या हो रही थी, जब हम इसके सामने खड़े हो रहे थे ये ब्लर हो जा रहा था, और जब हम अकेले इसका फ़ोटो ले, देखिए कितना अच्छा आ रहा है। पता नहीं इसने क्या हमसे दुश्मनी निकालनी है, पर हम भी कहाँ रुकने वाले हैं। औरतों को तो जहाँ जगह मिलती है वहीं फ़ोटो सेशन शुरू हो जाता है। तो हम लाइट की तरफ जा रहे हैं, ये सामने पार्क में काफ़ी लाइट है, तो ज़रा फटाफट से फ़ोटो खींचते हैं।
यहाँ सही आ रही लाइट है ना यहाँ। रुक बेटा, आनी रे, तुम लोगों की भी लूंगी मैं। तो ये चलते चलते हमारे बाकी के लोगों ने कहा कि हम फ़ोटो खींचेंगे यहाँ बैराज की, तो सब उतर गए हैं फ़ोटो खिंचाने के लिए। मैं भी आ गई हूँ। और पीछे पानी बहुत तेज़ है और डर भी लग रहा है, रोज़ आए दिन कोई ना कोई इस नहर में गिरता रहता है, बड़ा ही ख़तरनाक प्रेशर है। तो अच्छा लग रहा है, ये पीछे का नज़ारा भी अच्छा लग रहा है, बहता पानी, ठंडा मौसम। आय हाय, चलते हैं, भूख लग रही है, पेट पूजा करते हैं कहीं चल के, पहले कुछ स्नैक्स वगैरह खाते हैं।
ये सबसे फेमस है डाकपत्थर का, प्लीज आप और
अच्छा हाँ, बोले अपनी टिप्पणी दें।
नहीं सॉरी, रुको रुको।
क्या खाने आए हैं हम?
आज हम टिक्की खाने आए हैं, डाकपत्थर का फेमस।
अच्छा,
हमको तो टिक्की पसंद ही नहीं।
नहीं पसंद तो कोई बात नहीं। भैया आ गए बच्चों के सामने। बोलो भी कुछ,
हेलो।
बोल भी दो।
बहुत गर्मी है।
हाँ, ये तो कुछ नहीं बोलने का।
खाना अम्मी
अमित नहीं है, अमन।
अम्मी ने सेल्फी आ रही, सेल्फी में मैं आ रही क्या?
तो टिक्की खाने के बाद हम सब आ गए डिनर करने। रात का टाइम था, थकने के बाद हिम्मत नहीं होती घर जाकर खाना बनाने की, तो हमने सोचा डिनर करके ही चलते हैं। बीच में मैं दादी को घर पे खाना खिलाने गई थी, अब वापस आके फिर मैं डिनर पे आ गए हम लोग। काफ़ी अच्छा था, दाल मखनी, शाही पनीर, खाना काफ़ी टेस्टी था। पेट भरने के बाद हमने सोचा कुछ आइसक्रीम वगैरह खाई जाए। ये देखो रेडी आ गई है, रेडी पे आई है सौंफ, ये बहुत प्यारी है, मुझे बड़ी अच्छी लगी है, चलती भी है। तो अब चलते हैं हम थोड़ा सा आइसक्रीम, गला वैसे ही ख़राब है लेकिन आइसक्रीम के बिना तो ज़िंदगी झंड है, तो आइसक्रीम खाते हैं। सारी खाते हुए सारी फोटो ले।
मजा आ रहा है, मजा।
तो आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे एक अच्छे नए इंटरेस्टिंग व्लॉग में। मैं कोशिश करूँगी कि डेली व्लॉगिंग शुरू करूँ, लेकिन टाइम नहीं हो पाता है। और आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तब तक के लिए बाय बाय।